अनंत का फंडा के आज के एपिसोड में सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं senco gold के आईपीओ के बारे में लेटेस्ट अपडेट। वैसे मैंने उसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो जिसमें सब कुछ बात किया गया है ऑलरेडी बना दिया है, जिसका लिंक ऊपर आई बटन पे और नीचे पिन कमेंट पे आपको मिल जाएगा। लेटेस्ट अपडेट ये है कि सब्सक्रिप्शन आ चुके हैं, क्यूआईबी अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि क्यूआईबी ऑब्वियसली आपको लास्ट डे पे ही देखने को मिल जाएगा। एचएनआई कैटेगरी 0.42x बढ़ चुकी है और रिटेल कैटेगरी आपको ऑलरेडी 1x से ज्यादा बढ़ती हुई दिख गई है। मेरी पर्सनल डिसीजन ये है कि मैं इस आईपीओ में एचएनआई कैटेगरी में अप्लाई करने वाला हूं। मैं यहां पे कोई पैसा डबल होता हुआ नहीं देख रहा, पर एक डिसेंट लिस्टिंग गेन की मेरी पर्सनल यहां पे एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। आपकी क्या ओपिनियन है इस कंप्लीट आईपीओ के बारे में, मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा और डिटेल वीडियो देखना मत भूलिएगा। आज मैं क्या कर रहा हूं, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज जो अभी आई हुई है मार्केट में उसे भी डिस्कस कर रहा हूं आपके लिए। पहली न्यूज ये आई हुई है कि टीसीएस का buyback 2023 quarter one financial year 2024 में अनाउंस होने की एक्सपेक्टेशंस है। ये न्यूज आई थी, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज ये है कि आपने देखा होगा कि एचडीएफसी, एचडीएफसी बैंक का मर्जर हो गया, उसके बाद अब आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और आईडीएफसी का भी मर्जर अनाउंस हो गया है। अगर हम इस सेकंड मर्जर की बात करें तो यहां पे बेनिफिट होने वाला है इमीडिएट बेसिस पे आईडीएफसी बैंक के शेयर होल्डर को। यहां पे इसी की वजह से रफली 17% का प्रीमियम मिलने वाला है आईडीएफसी के शेयर होल्डर को, जिसकी वजह से मार्केट में आईडीएफसी के शेयर्स अच्छा कर रहे हैं, आईडीएफसी फर्स्ट के शेयर्स थोड़ा सा वहां पे प्रेशर देखने को मिल रहा है। यह हुई शॉर्ट टर्म की बात। I feel जब भी लॉन्ग टर्म में कोई भी मर्जर होता है तो कंपनी के लिए और पूरे देश के लिए अच्छा होता है, स्पेशली किसी बड़ी कंपनी में मर्जर देखने को मिलता है। तो फाइनल अपडेट यह है कि विप्रो के बायबैक में फाइनल एक्सेप्टेंस रेशियो आया है 77.35% का, जो अमेजिंग होता है। मतलब वहां पे शॉर्ट शॉर्ट हमें 9% से लेके 11% के बीच के रिटर्न्स मिलने की एक्सपेक्टेशंस बन चुकी है, कंप्लीट बायबैक की कैलकुलेशन को ध्यान में रखते हुए। अब चलते हैं कल के मार्केट की एक्सपेक्टेशंस के ऊपर। जनरल मार्केट ट्रेंड अभी भी अप ट्रेंड में है, लेकिन put call ratio at the same time 1.5 के ऊपर जाता हुआ दिख रहा है। अगर पुट कॉल रेशियो कभी भी 1.65 के ऊपर चले जाता है तो बिल्कुल अल्ट्रा शॉर्ट टर्म में मार्केट भारी हो जाता है। इस पॉइंट का ध्यान रखना पड़ेगा। अब इससे पहले कि मैं कल के मार्केट की एक्सपेक्टेशन के ऊपर जाऊं, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके साथ डिस्कस करना है। यहां पे आप चार्ट में देखिएगा, आपको याद होगा कि कुछ समय पहले, रफली 2 हफ्ते पहले, जिस समय निफ्टी और Bank Nifty थोड़ा सा शांत थे, एकदम धीरे से छोटी सी रेंज में काम कर रहे थे, रफली मिड जून का वो समय था। इस समय में मैंने आपको कहा था कि यहां पे हमें आने वाले समय में 2500 से लेके 4000 पॉइंट का मूव इमीडिएटली Bank Nifty में आपका वेट कर रहा है। उस वीडियो का लिंक भी ना मैं आपके लिए ऊपर आई बटन पर डाल दूंगा। उस वीडियो के कमेंट में मुझे इतने सारे कमेंट आए कि अनंत आप कैसी बातें कर रहे हो, आप कुछ अंधाधुंध बातें कर रहे हो, आपने सिर्फ क्लिक बेट एक थंबनेल लगा दिया है।
अब आप देखो मार्केट में हुआ क्या है। वहां पे मैंने एक नई स्ट्रैटेजी, एक नए कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस किया था। वहां से अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी मार्केट 2000 पॉइंट से ज्यादा मूव दिखा चुका है। किस साइड में आएगा उस समय तक हमारे पास वो क्लैरिटी हो या ना हो, पर हमें जो एटीआर परसेंट का हमारा एक सिस्टम है उसने हमें बताया था कि मार्केट में ढाई तीन चार हजार पॉइंट का मूव आने वाला है, आ सकता है आने वाले 2 से 3 महीनों में, हमें उसके लिए रेडी रहना चाहिए और ये मूव बहुत ही प्यारी तरीके से हमें मिल चुका है। आई होप आपको अब वापस से जाके वो वीडियो देखोगे तो काफी मजा आने वाला है। अब इंट्राडे पर्पस के लिए कल के लिए डिस्कस कर लेते हैं। बाय the way कल के दिन में लाइव भी आके डिस्कस करने वाला हूं चीजों को, आप चाहो तो लाइव भी स्टडी कर सकते हो। 11 बजे से हमारा लाइव स्टार्ट होगा। अगर बात करें आज का प्राइस एक्शन, तो आज का प्राइस एक्शन था अच्छा, पॉजिटिव प्राइस एक्शन। ओवरऑल आप देखोगे तो मार्केट ने रफली 19,432 के आसपास हाई बनाया। अब कल के लिए मार्केट में या तो मार्केट फ्लैट ओपन हो या फिर हल्का सा गैप डाउन ओपन हो, तभी वहां पे रेलेवेंट रह जाएगा। फ्लैट या फिर गैप डाउन ओपन होके जिगजैग करके वापस से 19,430 को क्रॉस करता है तो वहां पे छोटी सी पॉजिटिव साइड की ट्रेड ली जा सकती है। छोटी ट्रेड मैंने इसलिए कहा है क्योंकि अल्ट्रा शॉर्ट टर्म बेसिस पे धीरे धीरे मार्केट बहुत ज्यादा ओवरबॉट हो जाएगा, तो वहां पे थोड़ा कॉशियस रखना जरूरी है। यहां पे अगर मैं पॉजिटिव साइड की ट्रेड लेने की कोशिश करूंगा Nifty में तो सिर्फ स्कैल्प करूंगा। 70 पॉइंट्स का मेरा टारगेट होगा, 20, 25, 30 पॉइंट्स का मेरा मैक्सिमम स्टॉप लॉस हो जाएगा। अगर मैं शॉर्ट की बात करूं तो जब तक मार्केट 19,360 को अंडरकट करके नीचे नहीं जाता है कोई भी शॉर्ट नहीं बनेगा। यहां पे जो इमीडिएट शॉर्ट के टारगेट्स बनेंगे वो बनेगा 19,250 का। अगर मार्केट कभी भी 19,200, 150 की रेंज में मिलता है तो ये पहला डिप होगा जिससे बॉट बैक होने के चांसेस काफी हाई रहेंगे, उधर हमारी स्टडी रह सकती है। अगर हम Bank Nifty में बात करें तो ओवरऑल Bank Nifty ज्यादा स्ट्रेंथ में है। Bank Nifty का पहला सपोर्ट का एरिया, जो मेजर सपोर्ट का एरिया रहेगा वो रहेगा 44,800 का, जिसके आसपास अगर हमें मिलता है तो यहां पे एक बार डिप में बाइंग की अपॉर्चुनिटी को यूज किया जा सकता है। इमीडिएटली अगर मैं बात करूं तो अल्ट्रा शॉर्ट टर्म का लेवल 45,000 का भी राउंड फिगर आ जाता है। बेस्ट कल के लिए ये होता है कि मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो, गैप डाउन ओपन होकर हल्का सा यहाँ पे टाइम बिताए, एक फाइनल जिगजैग दे, फिर हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी दे, तो यहाँ पे वापस से बाउंस बैक के लिए प्ले करना काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगा। और अगर मुझे शॉर्ट करना है तो Bank Nifty जब तक 44,800 के नीचे नहीं जाता है मैं वहां पे शॉर्ट करने की कोशिश नहीं करूंगा। इंपॉर्टेंट स्टॉक्स की बात करें तो सबसे पहला कमिंस आता है हमारे सामने। कमिंस को आप चेकआउट कर सकते हो, एक बहुत अच्छी रैली दी। अब रैली देख के ऑलमोस्ट 20 डे मूविंग एवरेज को रिटेस्ट करने ये आ गया है। ढाई दिन का फंडा एप्लीकेबल हो रहा है। कभी भी ये 1860 को क्रॉस करे तो इमीडिएटली हमें ढाई परसेंट का पॉजिटिव साइड का मूव दिखा सकता है। इंट्राडे या फिर इवन स्विंग के लिए काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक रहेगा जो अपने 10 डे मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट ले रहा है, जिसका नाम है आईसीआईसीआई जीआई। ब्रेकआउट ही ऑलरेडी दे चुका है। ब्रेकआउट देने के बाद इसने यहाँ पे थोड़ा सा टाइम पास भी किया था। अब अच्छा मूव देके ढाई दिन का फंडा कल के दिन लगा रहा है, जिसके लिए हमारी स्टडी में आ जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon.